नमस्कार दोस्तों, स्वागत है एक नए वीडियो में। आज का वीडियो है Eduteria करंट अफेयर्स के न्यू बुक में दिया हुआ चैप्टर आर्थिक सर्वेक्षण 2023-24, आर्थिक सर्वेक्षण 2023-24 और लास्ट में आर्थिक सर्वेक्षण पे 50 प्रमुख एमसीक्यू भी देखेंगे कि किस तरह प्रश्न पूछा जा सकता है। तो आप वीडियो लास्ट तक जरूर देखें। तो ये शुरू करते हैं। 22 जुलाई 2024 को आर्थिक समीक्षा 2023-24 संसद में प्रस्तुत किया गया। कब प्रस्तुत किया गया ये भी डेट एग्जाम में पूछ लिया जाता है, 22 जुलाई 2024 को। आर्थिक समीक्षा हमेशा बजट के एक दिन पहले प्रस्तुत किया गया जाता है, यानी बजट कब पेश किया गया होगा? 23 जुलाई 2024 को। आर्थिक समीक्षा 2023-24 वित्त मंत्रालय के मुख्य आर्थिक सलाहकार बी अनंत नागेश्वरन के मार्गदर्शन में आर्थिक कार्य विभाग के आर्थिक प्रभाग द्वारा तैयार किया गया है। यानी मुख्य आर्थिक सलाहकार बी अनंत नागेश्वरन के मार्गदर्शन में यह तैयार हुआ है। चलिए नोट्स जान लेते हैं कुछ। उन्नीस सौ पचास इक्यावन में भारत का पहला आर्थिक समीक्षा को पेश किया गया। उन्नीस सौ चौसठ तक आर्थिक समीक्षा आम बजट के साथ प्रस्तुत होता था, यानी आर्थिक समीक्षा और आम बजट दोनों एक ही दिन प्रस्तुत होता था। लेकिन उन्नीस सौ चौसठ के बाद इसे आम बजट के एक दिन पूर्व पेश किया जाने लगा। क्या है? एक दिन जो है पहले पेश किया जाने लगा। आर्थिक समीक्षा के अनुसार अगर हम भारत की जीडीपी में वृद्धि दर और राजकोषीय घाटा का अगर अनुमान लगाते हैं तो वित्तीय वर्ष जो होगा, क्या है, वित्तीय वर्ष 2022-23 का संशोधित अनुमान जीडीपी में वृद्धि दर जो है वो 7.0 और राजकोषीय घाटा जीडीपी का 6.4% है। 2022-23 का संशोधित अनुमान है। 2023-24 में अंतरिम अनुमानित जो है वो जीडीपी की में वृद्धि 8.2% और राजकोषीय घाटा जीडीपी का 5.6% है। 2024-25 में अनुमानित कितना है? 6.5 से 7.0% की वृद्धि। मूलभूत कीमतों पर सकल मूल्य वृद्धि की अगर बात करते हैं तो अर्थव्यवस्था के तीनों सेक्टर में देखते हैं। कृषि और संबद्ध क्षेत्र 2022-23 में वृद्धि 4.7% और 2023-24 में वृद्धि 1.4%। औद्योगिक क्षेत्र की अगर हम बात करते हैं 2022-23 में वृद्धि 2.1% और 2023-24 में वृद्धि 9.5%। सेवाएं में देखते हैं 10% 2022-23 में वृद्धि और 23-24 में वृद्धि 7.6%। अब आइए देखते हैं आर्थिक व्यवस्था के एक नज़र। काफी अच्छा ये है, आप इसे स्नैपशॉट लेकर रख सकते हैं। आइए इसके बारे में जानते हैं कि जीडीपी वृद्धि दर जो 2020-21 में माइनस में रहा था, माइनस पाँच दशमलव आठ, क्योंकि उस समय कोरोना काल आया था। 2021-22 की अगर बात करें तो जीडीपी वृद्धि दर रहा कितना? 9.7। क्या है? 9.7। 2022-23 में, 2022-23 में पहला संशोधित अनुमान था 7.0, क्या है? 7.0। और अंतरिम अनुमान जो था 2023-24 में कितना था? तो वो है 8.2।
अब पूर्वानुमान जो है 2024-25 में वो कितना है, 6.5 से लेके 7.0 तक है। जीडीपी वृद्धि दर भारतीय अर्थव्यवस्था की हम देख रहे हैं, पूर्वानुमान 2024-25 में जीडीपी वृद्धि दर 6.5 से 7.0 तक। अगर राजकोषीय घाटा जीडीपी का प्रतिशत देखते हैं, जीडीपी का प्रतिशत देखते हैं तो 2020-21 में जो था वो 9.2 था। क्या था? 9.2 था। 2021-22 में अगर हम देखते हैं तो वो कितना था? 6.7 था। 2022-23 में 6.4 था। और अंतिम वास्तविक 2023-24 में कितना है? 5.6। राजकोषीय घाटा जीडीपी का प्रतिशत 5.6 2023-24 में अंतिम वास्तविक। विदेशी मुद्रा भंडार सभी बिलियन डॉलर में मार्च के अंत तक में ये किया गया है। 2020-21 में कितना था? 577 मिलियन डॉलर। कितना? 577 मिलियन। 2021-22 में बढ़ के 607.3 मिलियन हो गया और 2022-23 में फिर घट गया, 578.4 मिलियन डॉलर हो गया। और 2023-24 में कितना हो गया? 646.4, 646.4, जो कि अब तक का सबसे ज़्यादा विदेशी मुद्रा भंडार है। खाद्यान्न उत्पादन में अगर हम मिलियन टन की बात करते हैं तो कितना हो जा रहा है? 2020-21 में कितना? 310.7 था, 310.7। और 2021-22 में, 2021-22 में 315.6 मिलियन टन था। 2022-23 में 329.7 मिलियन टन। और कृषि फसलें तृतीय अग्रिम अनुमान एवं बागवानी फसलें द्वितीय अग्रिम अनुमान के अनुसार 2023-24 की अगर बात करें तो कितना है? 328.9, 328.9 है। औद्योगिक वृद्धि दर स्थिर मूल्य पर वृद्धि दर की अगर बात करते हैं तो 2020-21 में तो माइनस में था क्योंकि उस समय कोरोना काल था। 2021-22 की बात करते हैं तो 12.2 था, 2022-23 में 2.1 था। और अंतिम अनुमान जो है 2023-24 में, अंतिम अनुमान जो है 2023-24 में वो कितना है? वो 9.5 है। कितना है? 9.5 है। सेवाएं मूलभूत कीमतों पर सकल मूल्य वृद्धि देख लीजिए, 2023-24 में अंतिम अनुमान कितना है? 7.6, 7.6। 2022-23 में पहला संशोधित अनुमान कितना था? 10 था। पूंजी व्यय जीडीपी का प्रतिशत की बात करते हैं तो 2022-23 में 2.7 था और अंतिम वास्तविक 2023-24 में 3.2 है। क्या है? 3.2 है। विदेशी व्यापार बिलियन डॉलर में की अगर हम बात करते हैं तो ये इस तरह ग्राफ जो है वो बढ़ा है। अब आइए देखते हैं कि आर्थिक समीक्षा 2023-24 को 13 अध्यायों में बांटकर वर्णन किया गया। कितने अध्यायों में? 13 अध्यायों में। चलिए अध्याय नंबर 1 देखते हैं। अर्थव्यवस्था की स्थिति निरंतर आगे बढ़ते हुए।
वैश्विक अर्थव्यवस्था ने 2023 में 3.2% की वृद्धि दर्ज की है। वर्तमान मूल्यों पर समग्र जीबीए में कृषि, उद्योग और सेवा क्षेत्र का हिस्सा वित्त वर्ष 2024 में क्रमशः 17.7%, 27.6% और 54.7% था। कितना था? 54.7% था। वित्त वर्ष 2024 में विनिर्माण क्षेत्र में 9.9% की वृद्धि हुई है। सरकार देश में 81.4 करोड़ लोगों को मुफ्त खाद्यान्न उपलब्ध करा रही है। कितने लोगों को? 81.4 करोड़ लोगों को। जनधन योजना के लाभार्थियों की संख्या इक्यावन दशमलव छह करोड़ तक पहुंच गई। कितना? इक्यावन दशमलव छह करोड़। वित्त वर्ष 2024 के लिए पूंजीगत व्यय 9.5 लाख करोड़ रहा, 9.5 लाख करोड़ रहा। खुदरा मुद्रास्फीति वित्त वर्ष 2024 में 5.4% हो गया, 5.4% हो गए। वित्त वर्ष 2024 में भारत का सेवा निर्यात 341.1 बिलियन यूएस डॉलर रहा। चालू खाता घाटा जीडीपी का 0.7% रहा। वित्त वर्ष 2024 के दौरान शुद्ध एफपीआई प्रवाह 44.1 बिलियन अमेरिकी डॉलर और शुद्ध एफडीआई प्रवाह 26.5 बिलियन अमेरिकी डॉलर हो गया, 26.5 बिलियन अमेरिकी डॉलर हो गया। अगर अध्याय 2 की हम बात करते हैं, मौद्रिक प्रबंधन और वित्तीय मध्यस्थता स्थिरता में मूल मंत्र। कितने टोटल अध्याय? टोटल जो है अध्याय है वो 13 है। कितने हैं? 13 है। अगर 2 में है मौद्रिक प्रबंधन और वित्तीय मध्यस्थता स्थिरता ही मूलभूत। कृषि क्षेत्र का जीएनपी सकल गैर निष्पादित परिसंपत्ति अनुपात मार्च 2024 के अंत तक 6.5% पर उच्च बना हुआ है। आरबीआई प्रोजेक्ट नेक्सस में शामिल हुआ, जिसका उद्देश्य 4 आसियान देशों मलेशिया, फिलीपींस, सिंगापुर और थाईलैंड और भारत के फास्ट पेमेंट सिस्टम को जोड़ना है और यह 2026 तक लागू हो जाएगा। वित्त वर्ष 2024 में यूपीआई प्लेटफॉर्म पर किए गए लेन देन का मूल्य 200 लाख करोड़ रुपया। कितना है? 200 लाख करोड़ रुपया। भारत में उधार लेने वाले ग्राहकों की संख्या के मामले में भारतीय माइक्रो फाइनेंस संस्थान एमएफआई क्षेत्र चीन के बाद दूसरा सबसे बड़ा है। आरबीआई के वित्तीय समावेशन सूचकांक में सुधार किया गया है, जो मार्च 2023 में 60.1 से बढ़कर मार्च 2024 में 64.2 हो गया है। आरबीआई के वित्तीय समावेशन सूचकांक में सुधार किया है। वित्त वर्ष 2024 में बाजार पूंजीकरण के हिसाब से भारतीय शेयर बाजार दुनिया में पांचवें स्थान पे है। भारतीय शेयर बाजार दुनिया में कितने स्थान पे है? तो पांचवें स्थान पे है। अब आइए देखते हैं अध्याय 3, कीमतें और मुद्रास्फीति नियंत्रण में बाह्य क्षेत्र समृद्धि के बीच स्थिरता। भारत वित्त वर्ष 2024 में खुदरा मुद्रास्फीति को 5.4% रहा है। नवंबर 2023 में सरकार ने उपभोक्ताओं के लिए इसे किफायती बनाने के लिए सत्ताईस दशमलव पाँच जीरो रुपया पर केजी की रियायती कीमत पर भारत आटा पेश किया गया है। भारत आटा पेश किया है।
फरवरी 2024 में सरकार ने उनतीस रुपये पर केजी की रिफाई रियायती कीमत पर भारत चावल पेश किया है। कितना? उनतीस रुपये पर केजी। और आटा कितना? सत्ताईस दशमलव पाँच जीरो रुपये पर केजी। ये भी डायरेक्ट एग्जाम में पूछा जाता है, ध्यान रखिएगा। वित्त वर्ष 2024 में छह राज्य हरियाणा, राजस्थान, उड़ीसा, तेलंगाना, मणिपुर और त्रिपुरा में मुद्रास्फीति 6% से अधिक थी और बाकी राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों में यह 6% से कम थी मुद्रास्फीति। आईएमएफ ने भारत के लिए 2024 में 4.6% और 2025 में 4.2% की मुद्रास्फीति दर का अनुमान लगाया। आईएमएफ ने भारत के लिए 2024 में 4.6 और 2025 में 4.2। अब आए देखते हैं अध्याय चार, बाह्य क्षेत्र समृद्धि के बीच स्थिरता। वैश्विक एफडीआई 2023 में 1.3 ट्रिलियन अमेरिकी डॉलर हो गया है। भारत का कुल निर्यात सात सौ छिहत्तर बिलियन यूएस डॉलर को पार कर गया है। वित्त वर्ष 2023 में कुल आयात भी बढ़कर आठ सौ अंठानवे बिलियन यूएस डॉलर हो गया है। भारत की रक्षा उत्पादन वित्त वर्ष 2023 में एक सौ आठ दशमलव छह आठ चार करोड़ रुपये हो गया है। शीर्ष 25 हथियार निर्यातक देशों की सूची में स्थान है। भारत चीन के बाद फुटवियर का दूसरा सबसे बड़ा वैश्विक उत्पादक है। भारत नौवां सबसे बड़ा वैश्विक फुटवियर निर्यातक है। भारत 2022 में दुनिया का छठा सबसे बड़ा स्मार्टफोन निर्यातक बन गया है। 2022 में दुनिया का छठा सबसे बड़ा स्मार्टफोन निर्यातक बन गया है। तेलंगाना भारत के फार्मा उत्पादन में 30% से अधिक का योगदान देता है। Telangana. Karnataka digital economy mission का लक्ष्य 2026 तक भारत की डिजिटल अर्थव्यवस्था में 300 बिलियन यूएस डॉलर योगदान देना है। 300 बिलियन यूएस डॉलर योगदान देना है। भारत सरकार का लक्ष्य 2030 तक तेज जलमार्गों को चालू करना है। विश्व बैंक के अनुसार भारत शीर्ष प्रेषण प्राप्तकर्ता देश है, जहां 2023 में प्रेषण 120 बिलियन अमेरिकी डॉलर तक पहुंच जाएगा। भारत दुनिया में अत्यधिक कुशल एआई मशीन लर्निंग और बिग डेटा वर्कर्स का दूसरा सबसे बड़ा पूल है। भारत दुनिया में अत्यधिक कुशल एआई मशीन लर्निंग और बिग डेटा वर्कर्स का दूसरा सबसे बड़ा पूल है। 21 जून 2024 को विदेशी मुद्रा भंडार छह सौ तिरपन दशमलव सात बिलियन अमेरिकी डॉलर था। विश्व सेवा निर्यात में भारत के सेवा निर्यात की हिस्सेदारी कितना रहा? चार दशमलव तीन परसेंट, चार दशमलव तीन परसेंट। दूरसंचार, कंप्यूटर और सूचना सेवा निर्यात में भारत का स्थान जो रहा वो कितना रहा? दूसरा है। सांस्कृतिक और मनोरंजक सेवा निर्यात में भारत का स्थान रहा वो रहा छठा है। मध्यम अवधि परिदृश्य, नए भारत के लिए विकास दृष्टि। अमृतकाल की विकास रणनीति छह प्रमुख क्षेत्रों पर आधारित है। यह अध्याय पांच में है। अमृतकाल की विकास रणनीति छह प्रमुख क्षेत्रों पर आधारित है। निजी निवेश को बढ़ावा देना, एमएसएमई का विस्तार, विकास इंजन के रूप में कृषि, हरित परिवर्तन को वित्त पोषित करना, शिक्षा रोजगार अंतर को पाटना, राज्यों की क्षमता निर्माण पर फोकस। संयुक्त राष्ट्र की जनसंख्या अनुमानों के अनुसार भारत की कामकाजी आयु वर्ग की आबादी पंद्रह सौ उनसठ वर्ष दो तक बढ़ती रहेगी। भारत की तेजी से बढ़ती आबादी का पैंसठ प्रतिशत हिस्सा 35 वर्ष से कम आयु का है और उनमें से कई लोगों के पास आधुनिक अर्थव्यवस्था के लिए आवश्यक कौशल नहीं है। लगभग इक्यावन दशमलव दो पाँच परसेंट युवा रोजगार योग्य माने जाते हैं, यानी दो में से एक अभी भी आसानी से रोजगार योग्य नहीं है। अब अध्याय छह में क्या है, तो जलवायु परिवर्तन और ऊर्जा संक्रमण समझौताकारी सामंजस्य। 30 अप्रैल 2024 तक स्थापित विद्युत क्षमता चार सौ बयालीस दशमलव आठ गीगावाट है, चार सौ बयालीस दशमलव आठ गीगावाट है। सरकार ने जनवरी फरवरी 2023 में 16,000 करोड़ के सॉवरेन ग्रीन बॉन्ड जारी किए हैं। इसके बाद अक्टूबर दिसंबर 2023 में 20,000 करोड़ जारी किए हैं। अगर स्रोत की बात करते हैं विद्युत क्षमता के, तो कोयला में जो है दो सौ दस दशमलव नौ सात गीगावाट, सौर में है बिरासी दशमलव छः चार गीगावाट, बड़ी हाइड्रो में है छियालीस दशमलव नौ तीन गीगावाट, पवन ऊर्जा में है छियालीस दशमलव एक छः गीगावाट और गैस में है चौबीस दशमलव आठ दो गीगावाट। टोटल क्षमता जो है चार सौ बयालीस दशमलव आठ गीगावाट। सामाजिक क्षेत्र कल्याण जो सशक्त रहे, यह अध्याय सात में है। वित्त वर्ष 2023 में शीर्ष प्राप्तकर्ता राज्य महाराष्ट्र है, इसके बाद कर्नाटक और गुजरात है। प्रत्येक गांव या कस्बों में चयनित स्वास्थ्य सेवाओं को संतृप्त करने और नागरिकों की सरकार की प्रमुख योजनाओं के बारे में सूचित करने के लिए सितंबर 2023 में आयुष्मान भव अभियान शुरू किया गया। क्या शुरू किया गया सितंबर 2023 में? आयुष्मान भव अभियान शुरू किया गया। एम्स देवघर में दस हजारवें जन औषधि केंद्र का उद्घाटन किया गया। पोषण भी पढ़ाई भी पी बी पी बी मई 2023 में शुरू किया गया है। सकल घरेलू उत्पाद के प्रतिशत के रूप में भारत का अनुसंधान एवं विकास निवेश जीरो दशमलव छः चार प्रतिशत है, जबकि चीन दो दशमलव चार एक प्रतिशत, अमेरिका तीन दशमलव चार सात प्रतिशत, इजराइल पाँच दशमलव सात एक प्रतिशत में यह रहा है। वित्त वर्ष 2023-24 में राष्ट्रीय स्तर पर जन्म के समय लिंगानुपात एस आर बी बढ़कर कितना हो गया है? 930 हो गया। कितना? 930 हो गया है। 2020 में शुरू किए गए विज्ञान ज्योति कार्यक्रम का उद्देश्य नौवीं से बारहवीं कक्षा तक के विभिन्न विज्ञान और प्रौद्योगिकी पाठ्यक्रमों में लड़कियों के कम प्रतिनिधित्व को संबोधित करना है। 10 जुलाई 2024 तक स्वच्छ भारत मिशन ग्रामीण के तहत ग्यारह दशमलव पाँच सात करोड़ शौचालय बनाया गया, ग्यारह दशमलव पाँच सात करोड़। चौंतीस दशमलव सात करोड़ से अधिक आयुष्मान भारत कार्ड बनाए गए हैं। पीएम आवास ग्रामीण के तहत पिछले नौ वर्षों में गरीबों के लिए दो दशमलव छह तीन करोड़ घर बनाए गए हैं। आयुष्मान भारत पीएमजेएवाई स्वास्थ्य बीमा के तहत 22 मानसिक विकार कवर किए गए हैं, 22 मानसिक विकार कवर किए गए, ये भी पूछा जा सकता है प्रश्न में। तमिलनाडु में देश के गरीब आबादी का एक प्रतिशत से भी कम हिस्सा है, जबकि बिहार और यूपी में क्रमशः बीस परसेंट और पच्चीस परसेंट जो है वो गरीब है। बिहार में बीस परसेंट, यूपी में पच्चीस परसेंट।
अध्याय आठ में है रोजगार और कौशल विकास गुणवत्ता की ओर। 2022-23 में बेरोजगारी दर घटकर तीन दशमलव दो प्रतिशत हो गई है। सरकार ने एआई सक्षम पारिस्थितिकी तंत्र सुनिश्चित करने और देश के युवाओं को एआई से जोड़ने के लिए कई पहल शुरू की है, जैसे फ्यूचर स्किल्स प्राइम, युवाई यूथ फॉर उन्नति एवं डेवलपमेंट विथ एआई, स्कूली छात्रों के लिए एक राष्ट्रीय कार्यक्रम और रिस्पॉन्सिबल एआई फॉर यूथ 2022 शुरू किया गया है। 2021-22 में 77 लाख कर्मचारी गिग इकोनॉमी में लगे हुए थे। गिग मतलब क्या होता है कि जैसे जोमेटो स्विगी में काम करने वाले जो आपको डिलीवरी बॉय से समझ आए, डिलीवरी बॉय इसे बोलते हैं गिग कर्मचारी। 77 लाख कर्मचारी गिग इकोनॉमी इकोनॉमी में लगे हुए थे, जबकि दो हज़ार उनतीस-तीस तक गिग वर्कफोर्स को दो दशमलव तीन पाँच करोड़ तक बढ़ने की उम्मीद है। पीएम विश्वकर्मा योजना 18 ट्रेंडों में कारीगरों और शिल्पकारों को एंड टू एंड सहायता प्रदान करेगी। अब आइए देखते हैं अध्याय 9, कृषि और खाद्य प्रबंधन। यदि हम सही कर ले तो कृषि में बढ़ोतरी अवश्य है। भारतीय कृषि क्षेत्र लगभग बयालीस दशमलव तीन परसेंट आबादी को आजीविका सहायता प्रदान करता है और वर्तमान मूल्यों पर देश के सकल घरेलू उत्पाद में इसकी हिस्सेदारी जो है वो कितना है, अठारह दशमलव दो परसेंट है, अठारह दशमलव दो परसेंट है। अगला है दो हज़ार बाईस-तेईस में खदान उत्पादन तीन सौ उनतीस दशमलव सात मिलियन टन के सर्वकालिक उच्च स्तर पर पहुंच गया है। तिलहन उत्पादन उसमें इकतालीस दशमलव चार मिलियन टन है पहुंच गया है। दो हज़ार तेईस-चौबीस में खदान उत्पादन तीन सौ अट्ठाईस दशमलव आठ मिलियन टन से थोड़ा कम है। सूक्ष्म सिंचाई के कवरेज का विस्तार करने के लिए संसाधन जुटाने में राज्यों के सुविधा के लिए नाबार्ड के साथ पाँच हजार करोड़ रुपए की प्रारंभिक राशि का एक सूक्ष्म सिंचाई कोष एम I F भी बनाया गया है। सल्फर की कमी को दूर करने के लिए सल्फर युक्त यूरिया युक्त यूरिया गोल्ड की शुरुआत मिट्टी में पोषक तत्वों को संतुलन को बेहतर बनाने का उपाय है यूरिया गोल्ड। दो हज़ार बाईस-तेईस में भारत ने सत्रह दशमलव पाँच चार मिलियन टन का रिकॉर्ड मछली उत्पादन हासिल किया है, जो विश्व में तीसरे स्थान पर है। मछली उत्पादन में विश्व में तीसरे स्थान पर है और वैश्विक उत्पादन का कितना परसेंट है, आठ परसेंट है। ऑपरेशन ग्रीन का दायरा तीन फसलें टमाटर, प्याज, आलू से बढ़ाकर बाईस जल्दी खराब होने वाले फसलों तक को कर दिया गया है, जिसमें दस फल है, ग्यारह सब्जियां हैं और एक समुद्री यानी झींगा शामिल है। अध्याय दस की बात करते हैं तो उद्योग मध्यम एवं लघु दोनों अपरिहार्य। भारत का फार्मास्यूटिकल बाजार वर्तमान में 50 बिलियन अमेरिकी डॉलर का है और यह मात्रा के हिसाब से दुनिया का तीसरा सबसे बड़ा बाजार है। शीर्ष 20 वैश्विक जेनरिक कंपनियों में से 8 भारत में स्थित है। शीर्ष जो है 20 वैश्विक जेनरिक कंपनियों में 8 भारत में स्थित है।
भारत दुनिया का दूसरा सबसे बड़ा कपड़ा निर्माता है और शीर्ष पांच निर्यातक देशों में से एक है। वित्त वर्ष 2022 में वित्त वर्ष 2028 तक तमिलनाडु, तेलंगाना, गुजरात, कर्नाटक, मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश और महाराष्ट्र में चौवालीस सौ पैंतालीस करोड़ रुपए के बजट के साथ सात पीएम मित्र पार्क स्थापित किए जाएंगे। कितना? सात। अध्याय ग्यारह देखते हैं, सेवाएं विकास के अवसरों को बढ़ावा देना। सेवा क्षेत्र भारत की वृद्धि में महत्वपूर्ण योगदानकर्ता बना हुआ है, जो वित्त वर्ष 2024 में अर्थव्यवस्था के कुल आकार का लगभग पचपन प्रतिशत है। वित्त वर्ष 2024 के दौरान सेवाओं का आयात एक सौ अठहत्तर दशमलव तीन बिलियन अमेरिकी डॉलर का रहा। भारत के कुल निर्यात का चौवालीस परसेंट हिस्सा सेवा निर्यात का रहा। कितना? चौवालीस परसेंट। व्यापार और विकास पर संयुक्त राष्ट्र सम्मेलन यूएनसीटीएडी ने विश्व निवेश रिपोर्ट 2024 डब्ल्यू I R 2024 प्रकाशित की है और वर्ष 2023 के लिए एफडीआई प्रवाह के मामले में भारत को पंद्रहवां स्थान दिया गया है। सड़क परिवहन और राजमार्ग मंत्रालय मोर्थ ने एनएच पर सड़क सुरक्षा मानकों को बढ़ाने के लिए एक व्यापक फोर ई रणनीति engineering, enforcement, emergency care and education तैयार की है। भारत तीसरा सबसे बड़ा घरेलू विमानन बाजार है, तीसरा, और वैश्विक स्तर पर सबसे तेजी से बढ़ते प्रमुख विमानन बाजारों में से एक है। वित्त वर्ष 2024 में भारतीय हवाई अड्डों पर हवाई यात्रियों की संख्या सैंतीस दशमलव छह करोड़ यानी घरेलू तीस दशमलव छह करोड़ और अंतर्राष्ट्रीय सात करोड़ तक पहुंच गई है। 2023 में बानवे लाख से अधिक विदेशी पर्यटक आए हैं। 2023 में बानवे लाख से अधिक। प्रौद्योगिकी स्टार्टअप बढ़कर 2023 में लगभग इकतीस हजार हो गया है। सरकार ने स्टार्टअप की फंडिंग जरूरतों को पूरा करने के लिए दस हजार करोड़ रुपए की कोष के साथ स्टार्टअप के लिए फंड ऑफ फंड्स की स्थापना की, फंड ऑफ फंड्स की स्थापना की है। मार्च 2024 के अंत तक भारत में कुल टेली घनत्व प्रति सौ जनसंख्या पर टेलीफोन की संख्या में कितना है? पचासी दशमलव सात प्रतिशत, पचासी दशमलव सात परसेंट है। वायरलेस टेलीफोन कनेक्शनों की संख्या एक सौ सोलह दशमलव पाँच करोड़ थी। इंटरनेट ग्राहकों की संख्या पंचानवे दशमलव चार करोड़ तक पहुंच गई है। इंटरनेट घनत्व भी बढ़कर अड़सठ दशमलव दो प्रतिशत हो गई है। छह लाख तिरासी हजार एक सौ पचहत्तर किलोमीटर ऑप्टिकल फाइबर केबल बिछाई गई है। भारत में सिक्स जी नेटवर्क प्रौद्योगिकियों को विकसित करने और तैनात करने के लिए मार्च 2023 में भारत सिक्स जी विजन दस्तावेज लॉन्च किया गया है। भारत सिक्स जी अलायंस को जुलाई 2023 में सार्वजनिक और निजी कंपनियों, शिक्षाविदों आदि के एक सहयोगी मंच के रूप में लॉन्च किया गया था। भारतीय ई कॉमर्स उद्योग 2030 तक 350 बिलियन अमेरिकी डॉलर को पार करने की उम्मीद है। 350 बिलियन अमेरिकी डॉलर। अब आइए देखते हैं अध्याय बारह, अवसंरचना संभावित विकास को प्रोत्साहन। वित्त वर्ष 2024 तक कुल छह multi modal logistic park M M L P प्रदान किए गए। इसके अलावा वित्त वर्ष 2025 में सात एम एम एल पी प्रदान करने की योजना है। सरकार राष्ट्रीय औद्योगिक गलियारा कार्यक्रम के तहत चरणबद्ध तरीके से ग्यारह औद्योगिक गलियारा परियोजनाओं को विकास कर रही है। अड़सठ हजार पाँच से अधिक रूट किलोमीटर और बारह दशमलव पाँच चार लाख कर्मचारियों के साथ भारतीय रेलवे दुनिया का चौथा सबसे बड़ा नेटवर्क है। पिछले पाँच वर्षों में रेलवे पर पूंजीगत व्यय में सतहत्तर प्रतिशत की वृद्धि हुई है। क्या है? सतहत्तर परसेंट की वृद्धि हुई है। विश्व बैंक लॉजिस्टिक्स प्रदर्शन सूचकांक में अंतर्राष्ट्रीय शिपमेंट श्रेणी में भारत की रैंकिंग 2014 में चौवालीसवें स्थान से सुधरकर 2023 में बाईसवें स्थान पर आ गई है। महाराष्ट्र के बधावन में सभी मौसम के अनुकूल ग्रीनफील्ड डीप ड्रॉप प्रमुख बंदरगाह को विकास को कैबिनेट ने मंजूरी दी है। मैरीटाइम इंडिया विजन 2030 के तहत अंडमान और निकोबार द्वीप समूह और लक्षद्वीप समूह को पर्यटन और अन्य पहलुओं के लिए चरणबद्ध तरीके से विकसित करने की योजना बनाई गई है। 21 ग्रीनफील्ड हवाई अड्डों को सैद्धांतिक मंजूरी दी है, जिनमें से 12 हवाई अड्डों का संचालन शुरू हो चुका है। इक्कीस में 12 शुरू हो चुका है। 31 मार्च 2024 तक देश में कुल एक सौ नब्बे दशमलव पाँच सात गीगावाट अक्षय ऊर्जा आरई क्षमता स्थापित की जा चुकी है। पवन ऊर्जा स्थापित क्षमता के मामले में भारत दुनिया में चौथे स्थान पे है। पवन ऊर्जा क्या है? पवन ऊर्जा में चौथे स्थान पे है। प्रधानमंत्री आवास योजना शहरी पीएमयू को 31 दिसंबर 2024 तक बढ़ाया गया। पीएमएवाईयू को 31 दिसंबर 2024 तक बढ़ाया गया। वर्तमान में कुल 27 शहरों में 945 किलोमीटर मेट्रो रेल या क्षेत्रीय रैपिड ट्रांजिट सिस्टम आरआरटीएस लाइनें चालू है और नौ सौ उनचालीस किलोमीटर निर्माणाधीन है। एआई सुपर कंप्यूटर ऐरावत ऐरावत ने जर्मनी में अंतर्राष्ट्रीय सुपर कंप्यूटिंग सम्मेलन 2023 में शीर्ष 500 वैश्विक सुपर कंप्यूटिंग सूची में पचहत्तरवां स्थान हासिल किया। ऐरावत ने एनएच निर्माण की औसत गति वित्त वर्ष 2024 तक लगभग 34 किलोमीटर प्रति दिन हो गई है। जल जीवन मिशन के तहत नल से जल कनेक्शन बढ़कर चौदह दशमलव आठ नौ करोड़ से अधिक छिहत्तर दशमलव एक दो परसेंट ग्रामीण परिवारों तक पहुंचा है। अब आइए देखते हैं आखिरी अध्याय तेरह, जलवायु परिवर्तन और भारत हमें इस समस्या को अपने नजरिए से क्यों देखना चाहिए। जलवायु परिवर्तन और भारत हमें इस समस्या को अपने नजरिए से क्यों देखना चाहिए। जलवायु परिवर्तन के लिए वैश्विक रणनीतियां त्रुटिपूर्ण है। पश्चिम दृष्टिकोण समस्या की जड़ यानी अति उपभोग की समस्या को हल नहीं करता। कृत्रिम बुद्धिमत्ता और बड़ी मात्रा में दुर्लभ भू खनिजों के खनन की वैश्विक खोज ने जीवाश्म ईंधन की खपत को बढ़ाने में योगदान दिया है। उनकी प्रथाएं प्रकृति के साथ मानवता के अंतर्निहित संबंधों को अनदेखा करती है। भारत को अपनी मूल जड़ों वाली टिकाऊ प्रथाओं को जरूर अपनाना चाहिए और दूसरे देशों की प्रथाओं को तभी अपनाना चाहिए जब वे भारत के लिए अनुकूल और टिकाऊ हो। मिशन लाइफ जैसे कार्यक्रम जलवायु परिवर्तन से निपटने में मदद कर सकता है, क्योंकि मिशन लाइफ में अस्थायी रूप से जीने के लिए 75 लाइफ कार्रवाई की सूची शामिल है।
अगला देख लेते हैं कुछ है डाउन। 2024 में राज्यों की विधानसभा में चुनाव नतीजे। आंध्र प्रदेश के विधानसभा सीट में 175 में जीते गए सबसे बड़ी पार्टी तेलुगु देशम 135, उड़ीसा में एक में भारतीय जनता पार्टी 78, अरुणाचल प्रदेश 60 में भारतीय जनता पार्टी 46, सिक्किम 32 में सिक्किम क्रांतिकारी मोर्चा के 31। आंध्र प्रदेश के जो मुख्यमंत्री बने एन चंद्रबाबू नायडू चौथी बार, उप मुख्यमंत्री पवन कल्याण। उड़ीसा के मुख्यमंत्री बने मोहन चरण मांझी पहली बार, और उप मुख्यमंत्री कनक बंधन सिंह देव और प्रवती परिदा। अरुणाचल प्रदेश के मुख्यमंत्री बने पेमा खांडू तीसरी बार, उप मुख्यमंत्री चौना मेन चौना मेन। सिक्किम के मुख्यमंत्री बने प्रेम सिंह तमांग दूसरी बार। सिक्किम और अरुणाचल प्रदेश विधानसभा चुनाव के नतीजे 2 जून को आए, जबकि आम चुनाव और अन्य विधानसभा चुनाव के नतीजे जो है 4 जून को घोषित किए गए। अब आइए देखते हैं आर्थिक सर्वेक्षण में के ऊपर कुछ प्रमुख एमसीक्यू प्रश्न। यह प्रश्न इसी बुक में प्रैक्टिस सेट नंबर 14 में दिया हुआ आर्थिक सर्वेक्षण 2023-24 से संबंधित प्रश्न। तो आइए शुरू करते हैं पहले प्रश्न से। पहला प्रश्न जो है कि भारत की आर्थिक सर्वेक्षण रिपोर्ट 2023-24 वित्त मंत्री द्वारा संसद में कब पेश किया गया? कब पेश किया गया? तो बजट से एक दिन पहले 22 जुलाई 2024 को। क्या है? 22 जुलाई 2024 को। आर्थिक समीक्षा 2023-24 को वित्त मंत्री द्वारा कितने अध्यायों में बांटकर संसद में पेश किया गया? कितने अध्यायों में? तो कितने अध्याय हम लोग देखें अभी? तो तेरह अध्यायों में। कितना? तेरह अध्याय में। दूसरा का जो हो जाएगा वो सी हो जाएगा। आर्थिक समीक्षा 2023-24 के अनुसार वित्त वर्ष जो वर्ष चौबीस पच्चीस में आर्थिक वृद्धि दर कितना प्रतिशत रहने का अनुमान है? कितना प्रतिशत रहने का अनुमान है? तो क्या हम लोग देखे थे छह दशमलव पाँच से सात परसेंट रहने का अनुमान देखे हैं। ऑप्शन जो हो जाएगा वो बी हो जाएगा। वित्त मंत्री द्वारा प्रस्तुत वर्तमान आर्थिक सर्वेक्षण के अनुसार वित्त वर्ष तेईस चौबीस में जीडीपी ग्रोथ रेट कितना प्रतिशत रहने का अनुमान है? कितना प्रतिशत रहने का अनुमान है? इसका सही आंसर जो हो जाएगा आठ दशमलव दो परसेंट। देखिए कितना, आठ दशमलव दो परसेंट। आर्थिक समीक्षा 2023-24 के अनुसार कोविड नाइन्टीन के बाद वास्तविक जीडीपी के वित्त वर्ष 2020 की तुलना में वित्त वर्ष 2024 में कितनी प्रतिशत अधिक थी? इसका आंसर जो हो जाएगा वो हो जाएगा डी, बीस परसेंट थी। कितना थी? बीस परसेंट। वर्तमान आर्थिक समीक्षा 2023-24 के अनुसार वित्त वर्ष 2025 में भी मजबूत विकास की संभावनाएं हैं। यह निम्नलिखित में किस पर निर्भर करेगा? किस पर निर्भर करेगा? तो राजनीतिक स्थिति पर भी, जलवायु संकट पर भी और वित्तीय बाजार पर भी। डी हो जाएगा आंसर इनमें से सभी। आर्थिक समीक्षा के अनुसार वित्त वर्ष तेईस चौबीस में खुदरा महंगाई में औसतन कितने प्रतिशत की कमी दर्ज की गई है? और इसका आंसर हो जाएगा डी, पाँच दशमलव चार परसेंट की कमी दर्ज की गई है। आर्थिक सर्वेक्षण तेईस चौबीस के तहत आरबीआई के अनुमान के अनुसार, आरबीआई के अनुमान के अनुसार जो है वो वित्त वर्ष 2025 तथा 2026 में खुदरा महंगाई क्रमशः कितने प्रतिशत रहने का अनुमान है? और इसका आंसर हो जाएगा ए, चार दशमलव पाँच परसेंट और चार दशमलव एक परसेंट। क्या है? चार दशमलव पाँच और चार दशमलव एक। आईएमएफ के अनुसार भारत का खुदरा मुद्रास्फीति दर वित्त वर्ष तेईस चौबीस में कितने प्रतिशत रहने का अनुमान है? और इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, चार दशमलव छः परसेंट।
आर्थिक सर्वेक्षण तेईस चौबीस के अनुसार निम्नलिखित में कौन सा कथन सत्य है? कौन सा कथन जो है सत्य है? आईएमएफ के अनुसार वित्त वर्ष 2025 में खुदरा मुद्रास्फीति दर कितना? चार दशमलव दो परसेंट रहने का अनुमान है, जो सही है। विश्व बैंक ने भी वित्त वर्ष 2024 और 25 में मुद्रास्फीति दर में कमी का अनुमान लगाया है, ये भी सही है। आंसर जो हो जाएगा सी, एक तथा दो दोनों सही है। आर्थिक सर्वेक्षण के अनुसार वित्तीय वर्ष 2023-24 में बेरोजगारी दर कितने प्रतिशत दर्ज की गई है? बेरोजगारी दर है जो कितने प्रतिशत दर्ज की गई है, और इसका आंसर हो जाएगा छह दशमलव सात परसेंट। कितना? छह दशमलव सात परसेंट। आर्थिक सर्वेक्षण तेईस चौबीस के अनुसार निम्नलिखित में कौन सा कथन सत्य है? कौन सा कथन जो है वो सत्य है? तो वित्तीय वर्ष 2022-23 में युवा बेरोजगारी दर 10 परसेंट दर्ज की गई है, सही है। वर्ष 2023 के पहले तीन महीनों में शहरी क्षेत्रों में बेरोजगारी दर घटकर 6.7 परसेंट पर आने की बात सर्वेक्षण में की गई है, यह भी सही है। आंसर हो जाएगा सी, एक तथा दो दोनों सही है। आर्थिक सर्वेक्षण 2023-24 के अनुसार भारत की जनसंख्या का कुल श्रम बल लगभग कितना करोड़ है? और इसका आंसर हो जाएगा ए, छप्पन दशमलव छह करोड़, छप्पन दशमलव छह करोड़ है। आर्थिक सर्वेक्षण 2023-24 के अनुसार भारत के कुल श्रम बल का कितना प्रतिशत विभिन्न क्षेत्रों में योगदान के संबंध में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा कथन जो है में सही है? तो कृषि क्षेत्र में योगदान 45 परसेंट से अधिक सही है, निर्माण क्षेत्र में 13 परसेंट, बी निर्माण क्षेत्र में ग्यारह दशमलव चार परसेंट, सेवा क्षेत्र में अट्ठाईस दशमलव नौ परसेंट, ये चारों सही है। आंसर हो जाएगा डी, इनमें से सभी। आर्थिक सर्वेक्षण के अनुसार देश में वस्तुओं का व्यापार घाटा वित्तीय वर्ष 2023-24 में कितना रहा? वित्तीय वर्ष 2023-24 में कितना रहा? आंसर हो जाएगा बी, 240 अरब डॉलर, 240 अरब डॉलर। आर्थिक सर्वेक्षण 2023-24 के अनुसार रिन्यूएबल एनर्जी के संबंध में कौन सा कथन सत्य है? कौन सा कथन जो है वो सत्य है? तो 2030 तक नवीकरणीय ऊर्जा क्षेत्र में लगभग 30.5 लाख करोड़ रुपए निवेश करेगा, सही है। 2030 तक 500 गीगावाट नवीकरणीय ऊर्जा का उत्पादन का लक्ष्य रखा, ये भी सही है। वर्ष 2030 तक स्वच्छ ऊर्जा पहल में 238 गीगावाट सौर ऊर्जा और सौर ऊर्जा 101 गीगावाट नई पवन ऊर्जा स्थापित करेगी और 500 गीगावाट गैर जीवाश्म बिजली उत्पादन। 2030 तक स्वच्छ ऊर्जा पहल से 228 गीगावाट सौर ऊर्जा और 101 गीगावाट नई पवन ऊर्जा और 500 गीगावाट के गैर जीवाश्म बिजली उत्पादन किया जाएगा, यानी इनमें से सभी जो है वो सत्य है। आर्थिक सर्वेक्षण 2023-24 के अनुसार निम्नलिखित में कौन सा कथन सत्य है? कौन सा कथन जो है वो सत्य है? तो वर्ष 2023 में देश में बानवे लाख से अधिक विदेशी पर्यटकों का आगमन हुआ है, सही है, बानवे लाख आया है। भारत ने पिछले साल पर्यटन में 2.3 लाख करोड़ रुपए से अधिक की विदेशी मुद्रा अर्जित की है, सही है। विश्व पर्यटन प्राप्तियों में देश की विदेशी मुद्रा आय का हिस्सा वर्ष 2022 में एक दशमलव पाँच आठ परसेंट हो गया, ये भी सही है। आंसर हो जाएगा इनमें से सभी। आर्थिक सर्वेक्षण 2023-24 के अनुसार ई कॉमर्स उद्योग वर्ष 2030 तक कितना अरब अमेरिकी डॉलर पार करने की उम्मीद है? और इसका आंसर हो जाएगा ए, 350 अरब डॉलर, 350 जो है अरब डॉलर।
आर्थिक सर्वेक्षण 2023-24 के अनुसार निजी कॉरपोरेट पूंजीगत व्यय वित्त वर्ष 2023-24 में कितने प्रतिशत की वृद्धि हुई है? तो ये वृद्धि हुई है उन्नीस दशमलव आठ परसेंट, उन्नीस दशमलव आठ परसेंट। सर्वेक्षण के अनुसार केंद्र और राज्यों के पूंजीगत व्यय वित्त वर्ष 2023-24 में कितने प्रतिशत की वृद्धि हुई है? और इसका सही जवाब होगा बाईस दशमलव नौ परसेंट। आर्थिक समीक्षा के अनुसार वित्तीय वर्ष तेईस चौबीस में कुल व्यय में पूंजीगत व्यय का हिस्सा कितना प्रतिशत है? कुल व्यय में पूंजीगत व्यय का हिस्सा आंसर हो जाएगा उनासी परसेंट है। आर्थिक समीक्षा के अनुसार वित्तीय वर्ष तेईस चौबीस में कुल व्यय में राजस्व व्यय का हिस्सा कितना प्रतिशत है? राजस्व व्यय का वो है इक्कीस परसेंट। क्या है? इक्कीस परसेंट। आर्थिक समीक्षा के अनुसार भारत कैसी अर्थव्यवस्था वाला देश है? आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, भारत एक उच्च विकास और निम्न मुद्रास्फीति वाला अर्थव्यवस्था है, ए हो जाएगा। आर्थिक समीक्षा के अनुसार विश्व सेवा निर्यात में भारत का सेवा निर्यात का हिस्सा कितना प्रतिशत है? और इसका सही जवाब हो जाएगा चार दशमलव तीन परसेंट, चार दशमलव तीन परसेंट। आर्थिक समीक्षा के अनुसार विश्व के दूरसंचार, कंप्यूटर और सूचना सेवा निर्यात में भारत का स्थान कितना है? तो यह स्थान है दूसरा। सूचना सेवा निर्यात में भारत का स्थान कितना है? दूसरा है। आर्थिक सर्वेक्षण 2023-24 के अनुसार चाइना प्लस वन स्ट्रेटजी में भारत को कैसे लाभ हो सकता है? और इसका आंसर हो जाएगा चीन से प्रत्यक्ष विदेशी निवेश को बढ़ावा देकर, केवल ए हो जाएगा। आर्थिक समीक्षा के अनुसार ऊर्जा दक्षता में सुधार हेतु उठाए गए कदम कौन-कौन से हैं? तो यह है पर्यावरण के लिए जीवन शैली मिशन, प्रदर्शन उपलब्धि और व्यापार, ऊर्जा संरक्षण भवन संहिता, शून्य लेबलिंग कार्यक्रम, ये चारों। आंसर होगा डी, इनमें से सभी। पीएम सूर्य घर योजना से कितने गीगावाट सौर कैपेसिटी जुड़ने की उम्मीद है? आंसर हो जाएगा ए, तीस गीगावाट। आर्थिक समीक्षा के अनुसार पीएम सूर्य घर योजना के संबंध में कौन सा कथन सत्य है? कौन सा कथन जो है सत्य है? इसके तहत एक करोड़ परिवारों को हर महीने 300 यूनिट तक के मुफ्त बिजली उपलब्ध कराना है, सही है। योजना के लगभग 70 लाख रोजगार सृजित होगा, ये भी सही है। योजना के क्रियान्वयन से 720 मिलियन टन CO2 समतुल्य उत्सर्जन में कमी होगा, ये भी सही है, यानी डी इनमें से सभी। आर्थिक समीक्षा के अनुसार मत्स्य पालन क्षेत्र में 2014-15 और 2022-23 के बीच स्थिर मूल्य पर कितने प्रतिशत की चक्रवृद्धि वार्षिक दर से बढ़ा है? और इसका सही आंसर हो जाएगा बी, आठ दशमलव नौ परसेंट से, आठ दशमलव नौ परसेंट से। आर्थिक समीक्षा के अनुसार देश में हर साल कितने लाख लोगों को रोजगार देने की जरूरत है? और इसका आंसर हो जाएगा ए, अठहत्तर दशमलव पाँच लाख, अठहत्तर दशमलव पाँच लाख। आर्थिक समीक्षा के अनुसार वित्त वर्ष 2024 के अंत तक कृत्रिम बुद्धिमत्ता, इंटरनेट ऑफ थिंग्स, रोबोटिक्स और नैनो टेक्नोलॉजी में कितने DPIIT मान्यता प्राप्त स्टार्टअप होंगे? आंसर हो जाएगा ए, तेरह हजार। क्या होगा? तेरह हजार।
आर्थिक सर्वेक्षण के अनुसार वित्त वर्ष 2014 से 2024 के बीच राष्ट्रीय राजमार्ग निर्माण की औसत गति कितना गुना बढ़ गया है? आंसर हो जाएगा बी, तीन गुना बढ़ गया है। कितने? तीन गुना बढ़ गया है। आर्थिक समीक्षा के अनुसार वित्त वर्ष 2020 तथा 24 के बीच रेलवे पर पूंजीगत व्यय में कितने प्रतिशत की वृद्धि हुई है? और इसका आंसर हो जाएगा सतहत्तर परसेंट। क्या हो जाएगा? सतहत्तर परसेंट। वित्त वर्ष 2024 में कितने हवाई अड्डों पर नए टर्मिनल भवन बनाए जाने की बात आर्थिक सर्वेक्षण तेईस चौबीस में की गई है? और इसका आंसर हो जाएगा ए, इक्कीस। क्या क्या है ये? कितने? इक्कीस। अगला है, आर्थिक समीक्षा के अनुसार भारत वर्ष 2024 तक गैर जीवाश्म ईंधन आधारित ऊर्जा स्रोतों से कितने प्रतिशत संचय बिजली स्थापित क्षमता प्राप्त करने का लक्ष्य रखा है? आंसर हो जाएगा बी, पचास परसेंट। आर्थिक समीक्षा के अनुसार मार्च 2024 के अंत तक कितना गीगावाट अक्षय ऊर्जा स्थापित की जाएगी? और इसका आंसर हो जाएगा एक सौ नब्बे दशमलव पाँच सात गीगावाट, एक सौ नब्बे दशमलव पाँच सात गीगावाट। आर्थिक समीक्षा के अनुसार उजाला योजना का कारण वार्षिक ऊर्जा बचत कितना किलोवाट हुई? और इसका आंसर हो जाएगा ए, अड़तालीस दशमलव चार दो बिलियन किलोवाट, अड़तालीस दशमलव चार दो बिलियन किलोवाट। आर्थिक समीक्षा के अनुसार प्रसाद योजना के तहत कितने नए तीर्थ और विरासत स्थलों की पहचान की गई है? आंसर हो जाएगा सी, उनतीस। क्या है? उनतीस। आर्थिक समीक्षा तेईस चौबीस के अनुसार स्वदेश दर्शन 2.0 के तहत कितना करोड़ रुपए का परिव्यय किया जाएगा? सही जवाब हो जाएगा अड़तीस सौ करोड़ रुपया, अड़तीस सौ करोड़ रुपया। आर्थिक सर्वेक्षण 2023-24 के अनुसार त्वरित सिंचाई लाभ कार्यक्रम 2016-24 के बीच कितना हेक्टेयर अतिरिक्त सिंचाई क्षेत्र का सृजन किया गया है? आंसर हो जाएगा ए, पच्चीस दशमलव आठ जीरो लाख हेक्टेयर। आर्थिक समीक्षा के अनुसार निम्नलिखित में कौन सा कथन सत्य है? कौन सा कथन सत्य है? भारत के पास पचपन सक्रिय अंतरिक्ष उपग्रह सहित परिसंपत्तियां है, सही है। दो दशमलव एक एक लाख ग्राम पंचायतों को O F C optical fibre cable से जोड़ा गया, ये भी सही। आंसर हो जाएगा सी, एक और दो दोनों। आर्थिक समीक्षा 2023-24 के अनुसार व्यापक भारत एआई मिशन के लिए कितना करोड़ रुपया स्वीकृत है? आंसर हो जाएगा बी, दस हजार तीन सौ करोड़ रुपया, दस हजार तीन सौ करोड़। आर्थिक समीक्षा तेईस चौबीस के अनुसार वित्त वर्ष 2024 में राजकोषीय घाटा सकल घरेलू उत्पाद का कितना प्रतिशत है? तो ये हम लोग क्या देखे थे, पाँच दशमलव छह परसेंट। क्या है? पाँच दशमलव छह परसेंट। आर्थिक सर्वेक्षण 2023-24 के अनुसार वित्त वर्ष 2024 में राजस्व घाटा सकल घरेलू उत्पाद का कितना प्रतिशत है? आंसर हो जाएगा बी, दो दशमलव छह परसेंट। आर्थिक सर्वेक्षण 2023-24 के अनुसार वित्त वर्ष 2024 में प्राथमिक घाटा सकल घरेलू उत्पाद का कितना प्रतिशत है? और इसका आंसर हो जाएगा दो दशमलव जीरो परसेंट। आर्थिक सर्वेक्षण 2023-24 के अनुसार सर कर संग्रह के रूप में प्रत्यक्ष कर एवं अप्रत्यक्ष कर के रूप में कितना क्रमशः संग्रहित किया जाता है? और इसका सही आंसर हो जाएगा ए, प्रत्यक्ष कर में जो है वो पचपन परसेंट और अप्रत्यक्ष कर में पैंतालीस परसेंट।
आर्थिक समीक्षा के अनुसार चालू वित्त वर्ष 2024 में खाद्य महंगाई दर बढ़कर कितना प्रतिशत हो गई है? और इसका हो गया है ए सात दशमलव पाँच परसेंट। आर्थिक सर्वेक्षण के अनुसार, आर्थिक जो है उस सर्वेक्षण के अनुसार वित्त वर्ष 2023-24 में वैश्विक वस्तु निर्यात में भारत की हिस्सेदारी कितने प्रतिशत थी? और इसका आंसर जो हो जाएगा वो हो जाएगा ए एक दशमलव आठ परसेंट, एक दशमलव आठ परसेंट। अमृतकाल की विकास रणनीति के लिए आर्थिक सर्वेक्षण 23-24 में निम्नलिखित क्षेत्रों में किसका उल्लेख किया गया है? किसका उल्लेख किया गया है? तो निजी निवेश को बढ़ावा देना, एमएसएमई का विस्तार, विकास इंजन के रूप में कृषि, हरित संक्रमण का वित्त पोषण, शिक्षा रोजगार अंतर को पाटना, राज्यों की क्षमता निर्माण, इनमें से सभी। क्या है? इनमें से सभी। ये था आर्थिक सर्वेक्षण 2023-24 और इससे जुड़े प्रमुख एमसीक्यू। अगर वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज लाइक एंड शेयर कर दीजिएगा। धन्यवाद।